एनल फिशर बहुत ही परेशान करने वाली तकलीफ है। अगर ये समस्या हो जाए तो पेशेंट तड़पने लगता है, बहुत दर्द इसमें होने लगता है। फिशर का मतलब क्या होता है? क्रैक हो जाना। आपकी लैट्रिन की जगह पर जब क्रैक हो जाता है तो उसे हम कहते हैं एनल फिशर। फट जाती है लैट्रिन की जगह। ये क्यों फटती है, इसके कारण क्या होते हैं, ये सब बाकी के मेरे वीडियोज़ है उसमें मैंने डिटेल में बताया हुआ है। लेकिन आज जो सबसे मुख्य बात है, क्योंकि काफ़ी ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको मैंने ट्रीट किया है जो पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं और फिर दो साल के बाद, तीन साल के बाद आते हैं और कहते हैं डॉक्टर साहब फिर से तकलीफ हो गई। तो ये इसलिए होता है क्योंकि खान पान की कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। ये चीज़ें दो तरह से आपको फ़ायदा करती है। अगर आपको अभी फ़िलहाल तकलीफ़ है तो इसमें तुरंत राहत पाने के लिए बहुत जल्दी आपको आराम चाहिए तो आपने क्या खाना चाहिए ये समझना चाहिए, क्या आपने नहीं खाना चाहिए ये समझना चाहिए, कौन सी चीज़ों की तरफ आपने बारीकी से ध्यान देना चाहिए ये भी आपने समझना चाहिए। और इसीलिए इस वीडियो में मैं यही डिटेल में आपको समझाने वाला हूँ क्या खाए क्या ना खाए, कौन सी ऐसी घरेलू चीज़ें हैं जो आप कर सकते हैं और किस तरह से खुद को इस समस्या से पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं, पूरी तरह से दुरुस्त हो सकते हैं। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे इस युट्यूब चैनल पर। अगर आपको पाइल्स, फिशर या फिस्चुला इस तरह की कोई समस्या है तो काफ़ी वीडियोस मेरे इसी चैनल पर है, तो आप वो देख सकते हैं। आपको पाइल्स है, फिशर है या फिस्चुला है, इसमें क्या फ़र्क होता है ये अगर समझना है तो ये भी मेरा वीडियो है, ज़रूर आप देखिए। आज इस वीडियो में हम समझेंगे फिशर की तकलीफ़ अगर आपको है तो आपने क्या खाना चाहिए। तो सबसे पहले समझते हैं कौन-कौन से वो फल है, कौन-कौन सी वो चीज़ें हैं जो आपने करनी है। देखिए, पपीता आपका बहुत अच्छा दोस्त है। पपीता आपने रेगुलरली खाना चाहिए। पपीते के अंदर पापेन नाम का एंजाइम होता है और ये बहुत ही काम का, आपके फ़ायदे का एंजाइम है। ये क्या करता है, आपके पचन को अच्छा बनाता है, आपके पचन को दुरुस्त रखता है, जिसकी वजह से आपकी तकलीफ़ें कम होने में ये हेल्पफुल रहता है। दो नंबर पर मैं रखूँगा तरबूज और खरबूज को। अगर तरबूज और खरबूज अवेलेबल है इस मौसम में, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो तरबूज और खरबूज आपने रेगुलरली सेवन करने चाहिए। इसमें पानी का प्रमाण अधिक होता है और इसीलिए आपको अगर कब्ज़ की समस्या है तो उसे दूर करने में ये बहुत ही रामबाण साबित होता है। तीन नंबर पे मैं रखूँगा फाइबर युक्त डाइट। फाइबर आपके डाइजेशन के लिए, आपके शरीर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है। इसमें आपने क्या लेनी चाहिए, सभी प्रकार की दालें आप ले सकते हैं, आप नट्स ले सकते हैं, फ्रूट्स आप खाइए, सीजनल फ्रूट्स आप ज़रूर खाइए। आप सेब खा सकते हैं, जामुन आप खा सकते हैं, नाशपाती खाइए। इसमें ज़्यादा प्रमाण में फाइबर्स होते हैं जो आपके डाइजेशन को अच्छा रखेंगे, लैट्रिन आपकी स्मूथ होगी, जिससे आपकी लैट्रिन की जगह पर प्रेशर नहीं बनेगा। और अगर आपको फिशर की समस्या है तो बहुत जल्दी रिकवरी के लिए ये हेल्पफुल साबित होगा। फोर्थ नंबर पे है हरी पत्तेदार सब्जियां। इनमें भी फाइबर का प्रमाण ज़्यादा होता है और ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है। इसमें बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो आपके कब्ज़ को, आपकी तकलीफ़ों को दूर करने में बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। पाँच नंबर पे मैं रखूँगा दही और छाछ। दही और छाछ भरपूर मात्रा में आप ले सकते हैं। मैं तो आपको कहूँगा कि आप खाने के वक्त पानी की जगह पे छाछ लीजिए, बहुत फ़ायदा आपको होगा। सिक्स नंबर पे है पानी। जी हाँ, आपने दो से तीन लीटर पानी कम से कम पीना चाहिए, भरपूर मात्रा में आपने पानी पीना चाहिए। पानी हमारे शरीर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। काफ़ी लोगों को मैं देखता हूँ ऑफिस में या काम की गड़बड़ी में पानी पीना भूल जाते हैं। पानी से आपका डाइजेशन अच्छा होगा, आपका मल सख्त नहीं होगा, हार्ड लैट्रिन आपको नहीं होगी और इसी वजह से आप जल्दी रिकवर हो जाएंगे। सात नंबर का पॉइंट है मूंगफली, मटर और फलियों का सेवन आपने ज़्यादा करना है। आठ नंबर पे है खट्टे फल। बिल्कुल खट्टे फल आप खाइए, संतरा, मौसम्बी, नींबू, ये आपने ज़्यादा से ज़्यादा खाना चाहिए। इससे भी आपके डाइजेशन में, आपका मल क्लियर होने में बहुत हेल्प मिलेगी और आपको अगर कब्जियत की शिकायत है तो वो भी इससे दूर हो जाएगी। फिशर की समस्या में ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। क्या खाए वो तो आप समझ गए, अब क्या ना खाए वो भी इतना ही इंपॉर्टेंट है। देखिए, जंक फूड जैसे पिज़्ज़ा, बर्गर पूरी तरह से आपने बंद करना है। आप केक, पेस्ट्रीज बिल्कुल भी मत खाइए। लाल मिर्च का अगर आप सेवन करते हैं तो तुरंत बंद कीजिए। कुछ दिनों तक जब तक आपकी तकलीफ़ कम नहीं होती है लाल मिर्च बिल्कुल नहीं खानी है। इससे क्या होगा, जलन भी आपको ज़्यादा होने की संभावना है, इसलिए उसे अवॉइड कीजिए। मसालेदार चीज़ें अगर आप खाते हैं उसे भी कुछ दिनों के लिए आप कम कर दीजिए। मांसाहार अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो उसे भी कुछ दिन आप रोकिए ताकि आपको हार्ड लेटरिन ना हो। मांसाहार डाइजेस्ट होने के लिए दिक्कत देता है और इसीलिए कंस्टिपेशन की समस्या बढ़ जाती है। कैफीन युक्त जो पेय है वो आपने एकदम अवॉइड करने चाहिए। चाय, कॉफ़ी कम कर दीजिए या बंद कर दीजिए। मसालेदार चीज़ें बंद कर दीजिए। अब समझते हैं अगर आपको ये तकलीफ़ हो चुकी है तो क्या करना चाहिए। सो, सबसे इंपॉर्टेंट पहला सजेशन मैं दूंगा, आप होम्योपैथी की दवाई लीजिए। काफ़ी ऐसे पेशेंट्स हैं मेरे पास जो पूरी तरह से रिकवर हो गए, काफ़ी दिनों से उनको तकलीफ़ थी, बार बार तकलीफ़ होती थी, परमानेंटली ठीक हो गए। होम्योपैथी से आप परमानेंटली ठीक हो सकते हैं। होम्योपैथी में ऐसी बहुत अच्छी अच्छी मेडिसिन्स है, जैसे नाइट्रिक एसिड है, एस्कुलस है, नक्सोमिका है, ग्राफाइटिस है, सल्फर है, सिलिका है। ऐसी बहुत अच्छी दवाइयाँ हैं जिनसे आप पूरी तरह से रिकवर हो सकते हैं। लेकिन खुद के दिल से बिल्कुल भी दवाई नहीं लेनी है, कोई भी दवाई नहीं लेनी है। लेकिन कुछ घरेलू उपाय आप खुद के दिल से कर सकते हैं। आप क्या कर सकते हैं, आपको कुछ परहेज़ के बारे में समझना ज़रूरी है। अगर आप एक ही जगह पर बहुत देर तक बैठते हैं तो आपने वो अवॉइड करना चाहिए। एक ही स्थान पर लंबे समय तक नहीं बैठना है। हर दो घंटे के बाद आप उठिए, थोड़ा पैदल चलिए, फिर से आप बैठ सकते हैं, लेकिन लंबे समय तक नहीं बैठना है। दूसरी इंपॉर्टेंट आदत आपने डालनी है, खाने के बाद 10 मिनट तक चलने की आदत। जी हाँ, बहुत ज़रूरी है। जब भी आप खाना खाएं 10 मिनट कम से कम चलिए।
तीसरी बात आपने ध्यान रखनी है कि आपके गुदा के आसपास का जो एरिया है वो ड्राई रहना चाहिए, सूखा रहना चाहिए। इसलिए अगर आपको तकलीफ़ है, आप जब भी घर पे है तो आप ढीले कपड़े पहनिए ताकि हवा आती रहे और आपको वहाँ पे गीलापन ना रहे। चौथी बहुत महत्वपूर्ण बात है, आजकल हम देखते हैं लोग टॉयलेट में मोबाइल लेके जाते हैं और बहुत देर तक बैठे रहते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। बहुत देर तक शौचालय में आपको नहीं बैठना है। दूसरी बात, बहुत जोर नहीं लगाना है, बहुत प्रेशर नहीं लगाना है। इससे भी क्या होगा, जैसे आप प्रेशर लगाओगे वो जगह फट सकती है और आपकी तकलीफ बढ़ सकती है। जब भी आपकी शौच की इच्छा हो उसे अनदेखा मत करिए। अगर आप नहीं जाएंगे तो क्या होगा, आपका जो लैट्रिन है वो हार्ड हो सकता है और आपको तकलीफ हो सकती है। इसलिए जैसी आपकी इच्छा हो तुरंत जाइए। सातवां उपाय आप कर सकते हैं सिट्स बाथ। सिट्स बाथ के बारे में मेरे इस वीडियो में मैंने डिटेल में बताया है, आप सुनिए और ये उपाय भी आप घर पे ही कर सकते हैं ताकि आपकी तकलीफ कम हो जाए। और एक इंपॉर्टेंट बात याद रखिए, अगर आप कोई पेन किलर लेते हैं, दर्दनाशक दवा लेते हैं, उसे तुरंत बंद कीजिए। किसी डॉक्टर की सलाह से ले रहे हैं तो उनको पूछकर आप बंद कर सकते हैं, इससे भी कभी-कभी तकलीफ बढ़ सकती है। और एक ज़बरदस्त उपाय आपने करना है, रोज़ कम से कम 30 से 40 मिनट आज से ही चलना शुरू कीजिए। चलने से आपका डाइजेशन अच्छा होगा, आपका पेट साफ होगा, आपकी शिकायत बहुत जल्दी ठीक हो सकती है। तो ये थी वो बहुत ज़रूरी बातें। इस वीडियो को फिर से देखिए अगर आपको तकलीफ़ है तो, ताकि इसमें मैंने बताए हुए उपाय आप इम्प्लीमेंट कर सके। डॉक्टर टोंगसे होम्योपैथी इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।